हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं vijay sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आ जाएं सभी बच्चे। जैसे प्रीवियस लेक्चर में हम लोग पढ़ रहे थे dc motor की क्लासिफिकेशंस के बारे में कि भैया dc motor जो होती है वो मेरी कितने प्रकार की होती है, कौन कौन सी dc motor होती है, तो उन सभी के बारे में हमने चर्चा करी थी। ओवरव्यू जो है वो मैंने आपको दे दिया था। जैसे जनरेटर पढ़ा था हम लोगों ने, वैसे ही क्या होती है मोटर भी मेरे तीन टाइप की होती है। सीरीज मोटर होती है अपनी, एक शंट मोटर होती है और एक अपनी क्या होती है बच्चों, कंपाउंड मोटर होती है। अगर कंपाउंड मोटर की बात करूं तो कंपाउंड मोटर क्या होगी, जिसमें मेरी सीरीज वाइंडिंग भी करी हुई मिलेगी मुझे, प्लस शंट वाइंडिंग भी करी होगी मिलेगी। अब कंपाउंड मोटर जो होती है बच्चों वो भी दो प्रकार की होती है, एक तो कम्युलेटिव टाइप की होती है और एक होती है डिफरेंशियल टाइप की। अगर वाइंडिंग के आधार पर बात करें तो इसमें दो प्रकार की वाइंडिंग होती है, एक लॉन्ग शंट वाइंडिंग होती है, एक शॉर्ट शंट वाइंडिंग होती है। और डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर में भी पढ़ेंगे तो हम लॉन्ग शंट और शॉर्ट शंट दोनों ही चीजें पढ़ेंगे। क्लियर है? तो आ जाओ सभी बच्चे जितने भी बैठे हैं हमारे, और करते हैं आगे की क्लास का श्री गणेश। हाँ जी, आगे सभी बच्चे एक बार कमेंट सेक्शन आप लोगों का देख लूँ मैं। ये अपनी क्लास थर्टी सिक्स या क्लियर है, ऑल is okay. चलिए अब इसके बारे में बात करेंगे। आपा की सीरीज मोटर जो होती है वो मेरी क्या होती है, शंट मोटर जो होती है वो क्या होती है, और कंपाउंड मोटर जो होती है वो क्या होती है। तो पहले हम हेडिंग लगाएंगे डीसी सीरीज मोटर के बारे में। तो चलो वही काम करते हैं, सीरीज मोटर वाइंडिंग के आधार पे अगर बात करेंगे, रेडी वेरी गुड। अगर वाइंडिंग के आधार पे बात करेंगे तो सीरीज वाइंडिंग किसके होगी, आर्मेचर के श्रेणी क्रम में। अगर आर्मेचर के श्रेणी क्रम में मेरी एक वाइंडिंग है प्लस लोड भी क्या हुआ है मेरा लगा हुआ है, तो वो क्या कहलाएगा मेरा डीसी सीरीज मोटर कहलाएगी। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, करंट का एक ही डायरेक्शन होता है भैया। करंट जैसे मान लो यहां से मैंने प्लस से दिया तो यहां प्लस से गया, यहां भी प्लस बढ़ा, यहां मेरा माइनस बढ़ा। ठीक है, तो ऐसे करके ये जगह क्या आ जाएगी मेरी, माइनस आ जाएगी। ठीक है, क्लियर है? इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट? इसमें सारी की सारी वाइंडिंग क्या होती है मेरी सीरीज में ही होती है। अगर लोड की बात करूंगा बच्चों तो लोड भी मैं क्या करूंगा यहाँ पे दे दूंगा, तो ये क्या हो गया आर एल यानी लोड प्रतिरोध। क्लियर है? एक चीज ध्यान रखना कि इसमें I L बराबर होगा I S E बराबर क्या होगा आई ए, आर्मेचर करंट के बराबर होगा। तो करंट की वैल्यू इसमें क्या रहेगी डियर, सेम रहेगी। करंट की वैल्यू इसमें क्या रहती है, सेम ही रहती है डीसी सीरीज मोटर में। ठीक है, और सारी की सारी वाइंडिंग क्या होती है इसमें मेरी श्रेणी क्रम में होती है। तो वही चीज लिखोगे इसमें।
आर्मेचर लोड प्रतिरोध,
मेरी
आर्मेचर लोड प्रतिरोध और
वो तो भेजा
श्रेणी वाइंडिंग,
ये वो भी तो बोले
सीरीज फील्ड ओ सॉरी श्रेणी वाइंडिंग ना लिखो यहाँ पे, यहाँ लिखोगे आप लोग फील्ड वाइंडिंग। तो यहाँ क्या चीज लिखनी है तुम लोगों को, और फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम में होती है, श्रेणी क्रम में होती है। ठीक है, ध्यान रखना, सीरीज में मोटर को बिना लोड के नहीं चलाना चाहिए, बिल्कुल सही बात है स्वामी, ठीक है। इसमें पूर्ण आर्मेचर धारा फील्ड वाइंडिंग में से होकर गुजरती है,
बैकग्राउंड चेंज कर दे।
फील्ड वाइंडिंग में से होकर गुजरती है तो फील्ड वाइंडिंग
वो तो वहाँ पड़ा था हाँ, लेकिन
मोटे तार तथा कम लपेट संख्या की
बैकग्राउंड कहाँ बोल फोटो
बनाई जाती है। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना कि इसमें फील्ड वाइंडिंग क्या होती है, मोटे तार की तथा कम लपेट संख्या की बनाई जाती है। अगर अपन लोड में परिवर्तन करेंगे बच्चों तो इसमें क्या होगा कि फील्ड वाइंडिंग का जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, जो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा, उसमें भी चेंज होएगा। ठीक है, तो इसमें टोटल we क्या हो सकती है, इसमें टोटल we अपनी क्या हो सकती है बच्चों, तो यहां से लिखेंगे आप V total equal to, total V क्या होगी, टर्मिनल वोल्टेज। जो टर्मिनल वोल्टेज हम लोगों ने दी है वो किसके बराबर होगी, एक तो ई बी यानी कि इसके बैक ई एम एफ के बराबर होगी, प्लस आर्मेचर करंट और आर्मेचर के रेजिस्टेंस के बराबर, प्लस और किस चीज के बराबर होगी बच्चों, यहां से कहां जाएगी आगे, तो ये होगी अपनी शंट वाइंडिंग के बराबर। तो I S H R S H, ठीक है। तो यहां से वी टी इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरा, ये आ जाएगा। क्लियर है?
आपका चलना
आ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, शंट लिख दिया ना, शंट में तो है ही नहीं अपनी वाइंडिंग, अपनी वाइंडिंग किस में, सीरीज में है। चलिए, तो ये चीज हो जाएगी। चीज समझ आई, क्लियर है? किसी बच्चे को कोई डाउट इसमें? अब बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, डीसी सीरीज मोटर की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। सोमवीर असाब, बच्चे समझ आ गई चीज, जो चीज हम लोग पढ़ रहे हैं। अब हम बात करेंगे dc motor की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो ये आपको मैंने पीडीएफ दे दी पूरी, बड़े तरीके से लिखी हुई, ठीक है। अब बात करेंगे डीसी सीरीज मोटर के अभिलाक्षणिक वक्र के बारे में, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं। ये तीन प्रकार की कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती है मेरी। तीन प्रकार की में सबसे पहले कौन कौन सी हो सकती है, तो नंबर एक पे आती है डीसी सीरीज मोटर के लिए लोड टॉर्क, ठीक है, या टॉर्क लोड। नंबर एक पे क्या आता है, टॉर्क लोड कैरेक्टरिस्टिक्स या अभिलाक्षणिक वक्र, अभिलाक्षणिक वक्र, ठीक है। पहला क्या हो सकता है, टॉर्क लोड। तो टॉर्क लोड बनाते हैं तो वही चीज होगी, ये एक पी पॉइंट आ गया, ये क्या आ गई मेरी लोड धारा होगी, लोड करंट। ये क्या आ गया बच्चों अपना टॉर्क आ गया। ये टॉर्क के बढ़ने की डायरेक्शन है और ये लोड करंट के बढ़ने की डायरेक्शन है। तो इस डायग्राम से आप क्या समझते हो कि जैसे जैसे मैं क्या करूंगा my dear student, load का मान बढ़ाऊंगा तो वैसे वैसे क्या हो जाएगा, इसमें टॉर्क भी बढ़ेगा। तो टी समानुपाती इसमें किसका होगा, टी समानुपाती किसके, क्या क्या चीजें बढ़ानी है मुझे, एक तो मुझे आर्मेचर करंट बढ़ाना है, ठीक है, armature current into phi S E, ठीक है। जैसे टॉर्क में हम लोग क्या लिख रहे थे, पहले भी हमने टॉर्क की एक परिभाषा लिखी थी, शायद आप लोगों को याद हो। तो यहां से क्या होगा, ये इसका डायग्राम बनेगा और ये इसकी इक्वेशन बनेगी, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं क्या करूंगा, अगर मान लो एक चीज और हो सकती है इसमें और एक चीज और क्या हो सकती है, और ये चीज हो सकती है कि जो फ्लक्स होगा सीरीज वाइंडिंग का वो समानुपाती किसके होगा, वो किसके हिसाब से बढ़ेगा, तो ये बढ़ेगा मेरा सीरीज करंट के हिसाब से। एक ये चीज भी हो सकती है। अगर मान लो कि मैं सीरीज का करंट बढ़ाऊंगा बच्चों तो उसका फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। समझ आ रही है चीज? और दोनों करंट क्या होते हैं, सीरीज करंट और आर्मेचर करंट क्या होते हैं इसमें, सीरीज करंट समानुपाती किसके होता है, आर्मेचर करंट के। ठीक है, इसको क्या लिखोगे तुम लोग, बराबर में लिख सकते हो आई ए, यानी ये क्या होगा मेरा आर्मेचर करंट के बराबर। दोबारा समझा देता हूं इस चीज को कि जैसे जैसे हम लोड बढ़ाएंगे, लोड की डायरेक्शन में जाएंगे या लोड करंट बढ़ाएंगे, वैसे वैसे मेरा क्या होगा, टोर्क बढ़ेगा। और टोर्क किस किस चीज के समानुपाती है बच्चे, तो टोर्क समानुपाती है मेरा आर्मेचर करंट के और सीरीज फ्लक्स के बराबर है। और सीरीज फील्ड फ्लक्स जो है वो किसके समानुपाती होता है, वो होता है सीरीज करंट के समानुपाती। और सीरीज जो करंट होता है वो किसके बराबर होता है, मेरा आर्मेचर करंट के बराबर होता है। यानी क्या होगा कि अगर मैं आर्मेचर करंट का मान बढ़ाऊंगा तो भी मेरा क्या होगा, टोर्क बढ़ेगा। और यहाँ पे भी हम लोगों ने क्या बढ़ाई है, लोड धारा बढ़ाई है, तो लोड धारा बढ़ाने के हिसाब से मेरा टोर्क भी क्या हुआ है, आगे बढ़ा है। ठीक है, क्लियर है। या एक चीज और हो सकती है, अगर और चीज अपन लिखे तो क्या लिख सकते हैं, तो यहां से एक चीज और लिख सकते हो आप लोग। एक चीज लिख रहे थे आप, अभी इसमें हम लोगों ने ना एक चीज लिखी है, जैसे टी समानुपाती आई ए तो लिखा है, यहां पर क्या है I S E, phi S C किसके समानुपाती है, I S C के, यानी इसकी जगह भी मैं क्या लिख सकता हूं, आई ए लिख सकता हूं। दोबारा समझाता हूं ये चीज, ये चीज मैं तुम लोगों को दोबारा समझाता हूं कि देखो यहां पर मैं I S E की फाई एस सी के समानुपाती है ना ये, जब तो इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं, अब चीज समझ आएगी। नोट लगा के लिखता हूं, फाई एस ई अनुक्रमानुपाती है, अनुक्रमानुपाती है आर्मेचर सीरीज फील्ड करंट के, सीरीज फील्ड करंट के, ठीक है। तब
जीरो नहीं है।
और सीरीज फील्ड करंट बराबर है करंट
तो क्या कराएगा
बराबर है
ये पीछे तो आप साइड कराएगा, ये थोड़ी जाओगे
आर्मेचर करंट के, ठीक है।
ये फाइल खोल के जाओगे,
तो इसको मानता हूं मैं, मान लो मैंने एक नंबर समीकरण दे दी, इसको मैंने दो नंबर समीकरण दे दी, इसको मैंने तीन नंबर समीकरण दे दी। समीकरण के हिसाब से चलता हूं मैं, आर्मेचर के बराबर,
पीछे तो जाओगे तो थोड़ी जाओगे।
ठीक है, करंट आर्मेचर करंट के बराबर, चूंकि I S E बराबर क्या है, आई ए, तो
ये भी मैं बैकग्राउंड में चेंज कर दूंगा।
I S E की जगह पर आई ए लिख सकते हैं आप, ठीक है। इसका उपयोग रेल इंजन में ट्रैक्शन कार्य में किया जाता है। बड़े देर बाद कमेंट आए हैं तुम्हारे, हम्म तो टी समानुपाती क्या हो सकता है, I A into I A, या टी समानुपाती आई ए की स्क्वायर होता है, ठीक है। ये चीज समझ आई है मैंने क्या लिखी है? अगर नहीं समझ आई तो भी चिंता करने की कोई बात नहीं है, दोबारा समझा देता हूं तुम्हें। देखो पहली वाली जो इक्वेशन लिखी थी हमने बच्चों, उसमें भी लिखी थी कि जो टोर्क होता है वो समानुपाती किसके होता है, आर्मेचर करंट और सीरीज फील्ड फ्लक्स के समानुपाती होता है। अगर सीरीज फील्ड फ्लक्स का मान बढ़ाऊंगा तो मेरा टोर्क बढ़ेगा, अगर आर्मेचर करंट का मान बढ़ाऊंगा तो भी मेरा क्या बढ़ेगा, टोर्क बढ़ेगा। इस चीज को ना अच्छे से समझना, ठीक है। और सीरीज फील्ड फ्लक्स किसके समानुपाती होता है, तो ये होता है मेरा सीरीज करंट के समानुपाती, ठीक है। ये किसके समानुपाती होता है बच्चों, सीरीज करंट के समानुपाती। तो यहाँ पर सीरीज करंट किसके बराबर है, तो सीरीज करंट बराबर है मेरा आर्मेचर करंट के बराबर है, ठीक है। अगर मान लो मैं क्या करता हूं कि यहां से मैंने क्या लिखा, आई ए या I S C बराबर किसके है, आई ए के। तो अब मैंने अगर I S C की जगह आई ए लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। मुझे लेके इस फॉर्मूले में आना है। और I S C समानुपाती किसके है, फाई एस सी की। तो यहाँ पर मैंने फाई एस सी की जगह पे भी मैंने क्या लिख दिया, आई ए लिख दिया। तब टोर्क का फॉर्मूला क्या आ जाएगा सीरीज मोटर में कि करंट के आर्मेचर करंट के वर्ग के हिसाब से मेरा क्या करेगा, टोर्क बढ़ेगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि आर्मेचर करंट अगर मान लो वर्ग में बढ़ेगा, उसी हिसाब से मेरा क्या बढ़ेगा, टोर्क बढ़ेगा, ठीक है।
चलो इस चीज में आगे करें, चीज समझ आई। पहला आता है अपना टोर्क लोड अभिलाक्षणिक वक्र। तो जिस हिसाब से क्या होता है मेरी लोड करंट बढ़ेगी उसी के वर्ग के हिसाब से क्या हो जाएगा मेरा टोर्क भी बढ़ेगा, और ये फॉर्मूला आता है इसका। हाँ जी बिल्कुल, सीरीज मोटर का यूज कहाँ पे करते हैं? रेल इंजन, क्रेन, ट्रैक्शन काम, बिल्कुल सही पढ़ा है बच्चे, मोटे तार और कम टर्नों की होती है। चलो आगे पढ़े। नेक्स्ट आता है dc motor का गति लोड यानी कि स्पीड लोड कराओ। ठीक है, तो नंबर दो पे आता है dc motor का स्पीड लोड कराओ। चीजें तुम्हें समझ आई कि नहीं आई ये भी बता दिया करो। dc motor का स्पीड लोड कर्व, ठीक है, कर्व को क्या बोलते हैं, वक्र भी बोला जाता है। तो स्पीड लोड कर्व क्या होगा बच्चे?
हाँ
स्पीड लोड कर्व होगा अपना
क्या
this one, ठीक है, ये बनेगा अपना स्पीड लोड कर्व। ठीक है, तो स्पीड क्या होगी, स्पीड को यहां से लिखता हूं मैं, और यहां पे क्या हो जाएगा लोड करंट। ठीक है, ये मेरा इस डायरेक्शन में जाएगा और स्पीड मेरी क्या जाएगी, इस डायरेक्शन में जाएगी।
क्या बना है?
कर्व पढ़ना आता है कि नहीं आता? और ये तो तुम्हें भी पता है कि जब लोड का मान कम होता है, यहां लिख लो, सीरीज मोटर में जब लोड का मान कम होता है तो स्पीड अधिक होती है। जैसे जैसे लोड का मान बढ़ाएंगे स्पीड कम होती जाएगी। जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे, speed control armature field winding से कर सकते हैं, कैसे भी कर लो, दोनों ही तरीके होते हैं। स्पीड कंट्रोल का मेथड भी बताऊंगा।
ठीक है, इस मोटर को, इस कारण सीरीज मोटर को बिना लोड जोड़े नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि नो लोड पर इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाएगी और मोटर की वाइंडिंग उखड़ सकती है। मोटर की वाइंडिंग क्या हो जाएगी, ये तो श्योर है सर। ठीक है, क्लियर है, इसमें कोई डाउट तो नहीं है? बताओ जी, इसमें किसी भी प्रकार का बच्चे को कोई डाउट? बट सिंक्रोनस मोटर पर लोड का कोई फर्क नहीं पड़ता। सिंक्रोनस मोटर पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, पर फर्क तो पड़ता ही है। किसी कोई भी मोटर हो फर्क पड़ता है, ठीक है। सिंक्रोनस मोटर पे भी क्या हो जाएगा, लोड बढ़ाने पे दब जाएगी मोटर, ऐसा नहीं होगा। जब सिंक्रोनस मोटर पढ़ेंगे तब बताऊंगा मैं तुम लोगों को इस चीज के बारे में। चलिए आगे बढ़े। तो ये होता है मेरा dc motor का स्पीड लोड कर्व, कि जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे, लोड बढ़ाएंगे, उसी हिसाब से मेरी स्पीड क्या हो जाएगी, कम होती जाएगी। ठीक है, तो यहां से मैं क्या कर रहा हूँ, इस डायरेक्शन में जाने पे क्या हो रहा है, मेरा लोड बढ़ रहा है, इस डायरेक्शन में जाने पे मेरी स्पीड बढ़ रही है। लेकिन जैसे जैसे मान लो मैंने लोड का मान बढ़ा दिया, पहले लोड क्या था, एक था, फिर दो पे आया, फिर तीन पे आया, फिर चार पे आया, फिर आ गया मेरा पांच पे। तो यहाँ पे भी मैं चलता हूँ एक पे, फिर दो पे, फिर तीन पे, फिर चार पे और फिर पांच पे। तो जब एक पे था तो उस टाइम पे मेरा क्या था my dear student, जब मैं एक पे था तो उस टाइम पे मेरा लोड जब मेरा एक पे था तो स्पीड मेरी बहुत ज्यादा तेज थी। जब लोड मैंने दो पे कर दिया तो उस टाइम पे स्पीड मेरी क्या होगी, कम होगी। जब मैंने तीन पे कर दिया, जब मैं लोड क्या कर दिया, मैंने लोड कर दिया मैंने पांच पे, तो स्पीड मेरी बिल्कुल क्या आ गई, डाउन आ गई। ठीक है, तो लोड बढ़ाने पे क्या हो जाती है, इसकी स्पीड कम हो जाती है, फर्क पड़ता है लोड बढ़ाने से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है डीसी सीरीज मोटर का स्पीड टॉर्क कर्व। तो नंबर तीन लिखते हैं, नंबर तीन आ गया अपना डीसी सीरीज मोटर का स्पीड, डीसी सीरीज मोटर की स्पीड टॉर्क कवर कर्व, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने एक चीज पढ़ी थी, अगर प्रीवियस लेक्चर में देखें तो टॉर्क किसके समानुपाती होता है बच्चों, तो टॉर्क होता है फ्लक्स के समानुपाती। अगर मान लो मैं फ्लक्स का मान बढ़ाऊंगा तो मेरा टॉर्क क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो और फ्लक्स क्या होता है, एन समानुपाती क्या होता है, एक बटे फाई के। अगर पुरानी चीजें अगर आप लोग देखोगे तो पुरानी चीजों में क्या थी, टॉर्क समानुपाती था मेरा सीरीज ये था, चूंकि टॉर्क समानुपाती क्या है, I S E, sorry flux के बारे में बात करें ना अभी हम, फाई एस ई, ये चीज पढ़ी है हम लोगों ने। तो जैसे जैसे मैं क्या करता हूँ, टॉर्क का मान बढ़ाऊंगा तो स्पीड का मान मेरा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो डायग्राम की अगर मैं बात करूं तो डायग्राम बिल्कुल वैसे ही बनेगा कि जैसे जैसे मैं क्या करूंगा यही बनेगा। तो ये मेरा क्या है, अगर मान लो मैं क्या कर रहा हूं, टॉर्क का मान बढ़ा रहा हूं तो मेरी स्पीड क्या हो रही है, स्पीड स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। क्लियर है?
ऊपर
बताओ इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट?
एक बार गया था कोई दिन।
टॉर्क बढ़ाने से क्या हो जाएगी, लोड धारा बढ़ जाएगी, और लोड धारा बढ़ने पे क्या हो जाता है, यहां लिख लो, टॉर्क बढ़ाने पर लोड धारा बढ़ जाएगी और लोड धारा बढ़ने पर मोटर की स्पीड कम हो जाती है।
ऊपर डेढ़ सौ
ये लो डीसी सीरीज मोटर के बारे में सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ ली कि कैसे कैसे क्या क्या चीजें बढ़ने पे क्या क्या चीजें मेरी क्या होगी, कम होगी। क्लियर है? तो ये कर्व बनते हैं बच्चों तीन प्रकार के। तीनों डायग्राम दिखाना जी शुरू से एक बार, तीनों डायग्राम बना के ही बता देता हूं तुम्हें नए पेज पे, क्यों चिंता करते हो। तीनों डायग्राम, ये चीजें क्लियर होगी, अगर ये चीजें क्लियर होगी तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तीन डायग्राम बनते हैं, देखो एक तो बनता है बच्चों मेरा इस हिसाब से कि लोड धारा बढ़ाऊंगा, ये पी पॉइंट है, पी पॉइंट के बाद एकदम से बढ़ेगी, ठीक है। तो अगर मैं क्या करता हूं बच्चे, लोड धारा बढ़ाऊंगा तो टॉर्क बढ़ेगा। लोड धारा बढ़ाने पे क्या हो जाएगा, अगर लोड धारा बढ़ाऊंगा तो टॉर्क मेरा बढ़ेगा। पहला कर्व तो ये आता है। दूसरा कर्व आता है बच्चों मेरा, अगर मैं क्या करूंगा, लोड धारा को बढ़ाऊंगा, लोड धारा को अगर मैं बढ़ाऊंगा तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। लोड धारा को बढ़ाने पे स्पीड मेरी क्या हो जाएगी बच्चों, कम हो जाएगी। अब बात करेंगे अपन तीसरे डायग्राम के बारे में। तो तीसरा डायग्राम अपना क्या बोलता है कि अगर टॉर्क भी बढ़ाऊंगा तो स्पीड मेरी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो अभी हम बात करते हैं, रुक जा कहाँ जाएगा, तीसरी हम बात करते हैं कि अगर मान लो मैं टॉर्क बढ़ाऊंगा, ठीक है, अगर मान लो मैं क्या करूंगा, टॉर्क बढ़ाऊंगा तो स्पीड भी मेरी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। मतलब चीजें समझ आ गई, तीनों डायग्राम एक साथ यहां पे बना दिए। तो इसमें क्या लिखोगे, लोड बढ़ाने पर टॉर्क बढ़ता है, यानी लोड धारा अगर बढ़ाऊंगा, लोड धारा या आर्मेचर की धारा लिख सकते हैं, तो टॉर्क समानुपाती क्या होता है, आई ए, आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है। और इसमें क्या होता है, आ, इसमें ये लिख सकते हो आप लोग, आई ए व्युत्क्रमानुपाती एक बट्टे एन होता है, ये चीज भी लिख सकते हो। इसमें क्या क्या चीज लिखोगे आप लोग, तो इसमें लिखोगे एन समानुपाती एक बट्टे फ्लक्स, ठीक है। इसमें आप लोग ये चीज लिखो। क्लियर है किसी भी बच्चे को इसमें किसी भी प्रकार का कोई डाउट? हाँ जी,
एक बात है, आदमी है
क्लियर है जी, आगे बढ़े।
मैं तो पचास हजार के परेशान कर रहे।